अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ आम से बनी हुई सुपर डिलीशियस recipe जो बहुत ही बेहतरीन बन के तैयार होती है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। 1.5 कप दूध को मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। इसी कप से जिसमें आप video में देख रहे हैं उसमें बारीक काटा हुआ काजू और पिस्ता डाल देंगे और 2 चम्मच इसमें हम चीनी डाल देते हैं, 1/4 चम्मच इलायची पाउडर और 2 pinch food colour. Food colour के जगह पे अगर आपके पास केसर हो तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं। एक आम के पल्प को निकाल के मैंने पेस्ट बना लिया है। एक बाउल लेंगे, उसमें 2 चम्मच सूजी, 2 चम्मच बेसन, 1/4 चम्मच इलायची पाउडर और आम जो मैंने पीसा था वो, और 2 चम्मच चीनी डाल के हाथों से अच्छे से फेंट के एक साइड रख लेंगे। तब तक देखिए हमारा रबड़ी भी बन के तैयार हो गया। इसको किसी भी बाउल में निकाल के हम रख देंगे, ठंडा होने देते हैं। कढ़ाई में मैंने तेल डाल के चढ़ा दिया है और बेटर को छोटे छोटे पकौड़ियों के साइज़ में हम इसको फ्राई कर लेंगे सुनहरा होने तक, बिल्कुल ऐसे। और सारे पकौड़ियों को फ्राई करके आम की जो पकौड़ियाँ हैं उनको हम निकाल लेंगे और रबड़ी में डाल के इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ठंडा हो जाएगा तो इसे सर्व करेंगे। तो इस तरीके से आम की सुपर डिलीशियस recipe बन के तैयार हो गई है जी, जो सभी को बहुत ही पसंद आती है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। और video पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि इसे सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।